शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। गुरु जी के द्वारा श्री अम्बा अम्बेश्वर शिव महापुराण कथा हनुमानगढ़ी छतरी तालाब रोड अमरावती महाराष्ट्र में 16 दिसंबर से 20 दिसंबर 2023 तक चलेगी। आज 16 दिसंबर मतलब पहले दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। ये पाँच दिवसीय शिव महापुराण कथा है जिसे आप आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से दोपहर में एक बजे से चार बजे तक देख सकते हैं। आज पहले दिन की कथा में गुरुजी ने विशेष उपायों की जानकारी दी है, साथ ही कुछ पत्र पढ़े हैं और हमें हमारे जीवन को सार्थक बनाने वाली कुछ उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। इसी कथा में गुरुजी ने संकल्प लेते हुए बताया है कि यदि आप अपने जीवन में कोई संकल्प निर्धारित करते हैं तो उसे देव देवादेव महादेव निश्चित ही पूर्ण करते हैं और उस संकल्प से हमें क्या लाभ मिलता है उसकी पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। साथ ही गुरुजी ने सभी से एक नियम बनाने को कहा है, यदि आप महीने में एक बार या छः महीने में एक बार या तीन चार महीने में एक बार इस नियम को बनाते हैं तो आप जो चाहोगे वो आपको मिलेगा। इसकी पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। 16 दिसंबर अम्बा अम्बेश्वर शिव महापुराण अमरावती की कथा में गुरुजी ने कुल 12 उपाय पत्र उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। किन्हीं कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको एक छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगा। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। जब माँ अपने बच्चे को डराती है तो कह देती है बाऊ आ जाएगा, तो बच्चा डर जाता है, भय हो जाता है उसको। उसी तरह जब हम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हैं तो मृत्यु को, पाप को, हमारे बेकार कर्मों को भी भय लगता है कि हमें इसके पास नहीं जाना है। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। अगर आप जीवन में कोई संकल्प लेते हैं तो उस संकल्प को पूरा कराने की जिम्मेदारी भगवान भी लेते हैं। अगर आप पशुपतिनाथ व्रत, एकादशी व्रत का संकल्प लेते हैं या आप अपने जीवन में जो भी संकल्प लेते हैं तो उसमें आपको भगवान का बल भी प्राप्त होता है और संकल्प लेने से आपको उसका फल भी अधिकता में प्राप्त हो जाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके जब हम पूजन करते हैं, गुरुजी ने बताया है, तो हमें लगता है कि हम एक पार्थिव शिवलिंग का पूजन कर रहे हैं और एक पार्थिव शिवलिंग का पूजन का फल हमें प्राप्त होता है। बल्कि आप जिस मिट्टी से पार्थिव शिवलिंग बनाते हैं उसमें जितने कण कण होते हैं, छोटे छोटे मिट्टी के कण होते हैं, उतने हजारों शिवलिंग के पूजन का फल आपको एक पार्थिव शिवलिंग के निर्माण करने से प्राप्त हो जाता है। इसके बाद गुरुजी ने कहा, एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना मतलब लाखों शंकर भगवान के स्वरूप का पूजन करना कहलाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। गुरुजी ने सभी से कुछ संकल्प लेने को कहा है, उनमें से एक संकल्प इस प्रकार है। कुछ मत करो, इस अमरावती की धरा से एक संकल्प कर लो। प्रत्येक माह में आने वाली मासिक शिवरात्रि में अपने घर के ही गमले में उसी की मिट्टी का उसी गमले में पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके वहीं उसका पूजन अर्चन करके वहीं उसका विसर्जन कर दूंगी। ऐसे में भी आपको पार्थिव शिवलिंग निर्माण करके पूजन का बराबर ही फल प्राप्त होता है।
आपको बस संकल्प लेना है कि प्रत्येक माह में या तीन माह में या छः माह में या नौ माह में या फिर एक साल में जो सावन की शिवरात्रि आती है या महाशिवरात्रि आती है, तब मैं पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके पूजन जरूर करूंगी। आप इस तरीके से पूजन हर महीने जो मासिक शिवरात्रि आती है उसमें भी संकल्प लेके कर सकते हैं। आप हर महीने अगर विधि विधान से घर में पार्थिव शिवलिंग के निर्माण पूजन विधि नहीं कर सकते हैं तो आप अपने घर के ही गमले में थोड़ी सी मिट्टी को उठाकर वहीं पर ऊंचा करके उसमें थोड़ा सा जल, चंदन, एक घी का दिया लगा के बेलपत्र अर्पित करके और वहीं उसी पार्थिव शिवलिंग का एक कलश जल से विसर्जन कर सकते हैं। उसमें भी आपको विधि विधान से की गई पूजा का फल निश्चित ही प्राप्त होता है और आप जो चाहते हैं वो आपको मिलता है। या आप जिस कामना को लेकर इस पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करते हैं, पूजन करते हैं, अर्चना करते हैं, पर आपका संकल्प लेना बहुत ज़रूरी है। आप मन में संकल्प ले लीजिए कि मैं तीन महीने तक या छः महीने तक पार्थिव शिवलिंग निर्माण पूजन विधि करूंगी या शिवरात्रि के दिन करूंगी या सोमवार के दिन करूंगी, तो निश्चित ही आपको जो आपकी कामना होती है वो निश्चित ही प्राप्त होती है। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। अगर आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण का संकल्प नहीं कर सकते तो आपको इस सरल संकल्प को ज़रूर धारण करना चाहिए। गुरुजी ने कहा, अगर पार्थिव शिवलिंग निर्माण का संकल्प आप नहीं ले सकते तो आप दूसरा संकल्प ले लो कि महीने में एक बार बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जाऊंगी और बेलपत्र के वृक्ष के नीचे जल चढ़ाकर आऊंगी। ऐसा करने से बेलपत्र के वृक्ष की जो छांव मुझ पे पड़ेगी, कहते हैं तैंतीस कोटि देवी देवताओं का निवास होता है बेलपत्री के वृक्ष के नीचे। तो आप जब बेलपत्री के वृक्ष की छांव में पहुंचते हैं तो आपको भी तैंतीस कोटि देवी देवताओं की छत्र छाया प्राप्त होती है, आशीर्वाद प्राप्त होती है। बस आपको बेलपत्री के वृक्ष के नीचे जाना है, वहाँ पर आपको थोड़ा सा जल का सिंचन कर देना है या आप वहाँ पर एक मिनट बैठकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का भी नाम जाप कर सकते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। उज्ज्वला जी पत्र लेकर आई। भोले की कृपा का क्या गुणगान करूं, मेरा बेटा दो साल से आर्मी की तैयारी कर रहा था, लेकिन एक या दो नंबर से रह जाता था। अकोला की कथा में एक दिन के लिए सुनने आई। आप कहते हो पंडाल में जो दिल से कथा सुनता है, दिल से जो बाबा से कहता है, बाबा उसे जरूर देता है। मैंने अपने बेटे के लिए कामना की, भूमि को नमन किया और गुरुजी सत्य है, जहाँ शिव महापुराण की कथा होती है वहाँ की भूमि भूमि नहीं होती, कैलाश बन जाता है। हमने श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर कामना की और बाबा की कृपा से मेरे बेटे का आर्मी में सिलेक्शन हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। महापुराण कथा में विद्येश्वर संहिता में वर्णन मिलता है, जो भोलेनाथ के शिवलिंग पर जल अर्पित करके उस जल को प्राप्त करके अपने नेत्रों में भी लगा लेता है तो उसे जो उसकी इकहत्तर पीढ़ियों में कभी भी भूत और प्रेत नहीं बनता है, तर जाता है। गुरुजी ने कहा, कई लोग कहते हैं कि लोग सात पीढ़ी कहते हैं, पर आप इकहत्तर पीढ़ियों का क्यों कहते हैं? तो इस पर गुरुजी ने कहा, उज्जैन में जो ऋण मुक्तेश्वर मंदिर है वहाँ पर पत्थर में लिखा हुआ है कि शिव महापुराण का वह शब्द अंकित है कि इकहत्तर पीढ़ियाँ तर जाती हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी का आभार व्यक्त करना चाहूँगा, जिन्होंने सीएम बनने के बाद पहला फैसला ही ऐसा लिया, धर्म की जगह में कहीं पर भी खुले में मांस और अंडा नहीं बिकेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। संगीता साहू जी पत्र लेकर आई। मेरे बेटे की आयु छत्तीस वर्ष है। एक लोटे जल का क्या वर्णन करूं? मेरे बेटे के मुंह में बहुत ज़्यादा धूम्रपान के कारण एक दांत के पास अंदर जगह बन गई और उसमें छाला हो गया और उसमें गठान हो गई। डॉक्टर ने जांच कराई तो डॉक्टर ने उसमें कैंसर बता दिया और हम सब अस्त व्यस्त हो गए। मेरे बेटे को बचपन में ही पैरालिसिस हो गया था, जिसके कारण एक साइड के हाथ और पाँव अच्छे से कार्य नहीं करते थे। डॉक्टर ने ऑपरेशन की बोल दिया था, सर की इसके एक नस भी दबी हुई है, ऑपरेशन के बाद बच्चा ठीक होगा या नहीं कुछ कह नहीं सकते। किसी के कहने पर भोलेनाथ के मंदिर में जाकर जल चढ़ाना शुरू किया और आपकी शिव महापुराण कथा सुनना शुरू किया और बेटे से जल चढ़वाना शुरू किया और पशुपतिनाथ व्रत भी किया। दो महीने तक दवाइयाँ भी लेते रहे और शिवलिंग पर चढ़े हुए जल को भी पिलाते रहे। इसके बाद दूसरी जांच कराई तो डॉक्टर ने बताया गांठ गल चुकी है, मुंह भी ठीक हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। उमा जी पत्र लेकर आई। मेरे बेटे को जन्म से ही कम दिखता था। बेटा कई बार बैंक की परीक्षा दिया पर पास नहीं हो पा रहा था। तो मैंने कहा कि इस बार एग्ज़ाम देने से पहले बेलपत्र और शहद लगाकर शिवलिंग पर अर्पित करते हुए जाओ। तो बेटा हंसता है, क्या बेलपत्र को चिपकाने से नौकरी लगती है? मैंने कहा सीहोर वाला महाराज कहता है खूब पढ़ाई करो, अपनी तरफ से कोई कसर मत छोड़ो और एग्ज़ाम देने से पहले बेलपत्र में शहद लगाकर उसे शिवलिंग पर लगाते हुए चले जाओ। तो तेरा एग्ज़ाम भोपाल में ही है, तो सीहोर कुबेरेश्वर धाम भी जाकर वहाँ से आशीर्वाद प्राप्त करके फिर एग्ज़ाम देने जाना। मेरा बेटा सीहोर जाकर कुबेरेश्वर धाम में आशीर्वाद प्राप्त किया और साथ ही रुद्राक्ष भी प्राप्त किया। रुद्राक्ष को जेब में रखकर उसने एग्ज़ाम दिया और बैंक ऑफ इंडिया में ऑफिसर के पद में चयन हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। जब शरीर में ताप बढ़ता है तो हमें भोजन अच्छा नहीं लगता। उसी तरह जब हमारे शरीर में पाप बढ़ता है, हमारे द्वारा पाप अत्यधिक हो जाते हैं तो हमें भगवान का भजन भी अच्छा नहीं लगता है। बढ़ते हैं अगली बारहवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने एक उपाय की जानकारी देते हुए बताया था। ये उपाय गुरुजी ने पिछली कथाओं में बताया है। यदि आपको लीवर से संबंधित समस्या है या बीपी है या कोई रोग घेरे हुए है, शरीर में कहीं गांठ भी हो गई है, तो आपको कल के दिन मतलब रविवार के दिन 17 दिसंबर के दिन सुबह के समय सूर्य नारायण भगवान को एक कलश जल चढ़ाना है। अब आपको एक लोटा जल कैसे चढ़ाना है वो ध्यान से सुनिएगा। जब सूर्य नारायण सुबह के समय जब उदय होते हैं तब आपको एक कलश में जल भर लेना है। अपने दोनों हाथों को सीधे करते हुए धीमी धीमी धार से सूर्य भगवान के दर्शन करते हुए अर्घ देना है, जल चढ़ाते जाना है और ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का स्मरण कीजिएगा या फिर ओम सूर्याय नमः मंत्र का भी स्मरण कर सकते हैं या ओम भास्कराय नमः मंत्र का भी स्मरण कर सकते हैं।
इस तरीके से धीमी धीमी धार से सूर्य नारायण भगवान के दर्शन करते जाइए। आपको अपनी आंखें खुली रखना है। कई लोग अपनी आंखें बंद करके जल अर्पित करते हैं, पर आपको ऐसा नहीं करना है। अपनी आंखों को खुला हुआ रखना है और उससे सूर्य भगवान को देखते जाना है, निहारना है। जल की धार में से सूर्य नारायण के दर्शन करना है। जब वो सूर्य नारायण की जो किरणें होती हैं वो जल से टकराकर हमारे ऊपर पड़ती हैं तो हमारे शरीर में जो रोग घेरे हुए होते हैं, जो बीपी शुगर हाई लो होता रहता है, वो भी ठीक होना प्रारंभ हो जाता है। अब आपको सूर्य भगवान को जल चढ़ाने के बाद उस कलश को आपको धोना नहीं है। अगले दिन सोमवार का दिन है, तो 18 दिसंबर सोमवार के दिन उसी कलश में आपको जल भरना है और वो जल भरकर आपको शंकर भगवान के मंदिर में लेकर जाना है। शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए वो जल धीमी धीमी धार से शंकर भगवान के शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिएगा और जलाधारी से आ रहे जल को अपने जल कलश के अंदर झेल लेना है और फिर उस जल का आचमन आपको 3 बार करना है। टंकेश्वर महादेव का नाम स्मरण करना है, साथ ही शूल टंकेश्वर महादेव के नाम से उस जल का 3 बार आपको आचमन कर लेना है। आज के उपायों से जुड़े मन में कोई सवाल या क्वेश्चन है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।